नमस्कार मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं हल्थ इंडिया जहां हम बात करते हैं आपके और हमारी सिहत के बारे में तो चलिए आज बात करते हैं कि खाली पेट खटे फलों के इस्तमाल से रोका तूँ जाता है जी हैं सुबा के समय फलों का सेवन स्वास्त और शरीर के लिए सबसे फायदे बने होता है लेकिन कुछ फल ऐसे हैं जिन्हें खाली पेट खाने से बचना चाहिए साइट्रस फ्रूट्स यानी खट्टे फलों को खाली पेट खाने से एसिडिटी बढ़ सकती है खट्टे फल बिटामिन सी का अच्छा श्रोथ होते हैं इनमें संत्रा मौसम्मी निम्बू कीवी जैसे फल शामल है आज हम आपको बताएंगे कि ये कौन-कौन से खट्टे फल है जिन्हें खाली पेट नहीं खाना चाहिए साथ में ये भी बताएंगे कि नास्ते में क्या खायना फाइदेमंद होता है सबसे पहले खाली पेट ये तीन खट्टे फल को नहीं खाना चाहिए जिसमें पहला है अंगूर अंगूर खाने में खट्टे होते हैं इसलिए इन्हें खाली पेट नहीं खाना चाहिए क्योंकि इनमें बिटामिन C की मात्रा जियादा होती है इसके अलावा इसमें साइट्रिक एसी भी पाय जाता है जो पीट में जलन पैदा कर सकता है तीसरा है केला केले में बहुत से पोशक तद्व होते हैं या एक अच्छा आहार है केला मैगनेशियम और पोटैसियम से भरपूर होता है लेकिन इसे खाली पेट खाने से बचना चाहिए केले में मौजूद ये पोश्टिक तद्व पीट में बिचैनी उल्टी जैसी परिशानिया भी पैदा कर सकता है हल्दी गट यानि स्वास्त आत के लिए नास्ते में मुठी भर नट्स खाना भी हजज जरूरी है यर्नाक के बल पाचर में सुधार करते हैं बल्कि आपके पीट में पीच लेवल को भी समाने करते हैं आप अपनी डिली डाइट में किश्मिस बादाम और पिस्ता को भी शामिल कर सकते हैं हालाकि आपको इन्हें कम मात्रा में ही खाना चाहिए क्योंकि इसके अधिक खाने से पिंपल और बजन भी बढ़ सकता है खाली पीट बादाम खाने से सिहत को कईलाब मिलते हैं बादाम, मैगनीज, विटामिन A, प्रोचीन, फाइबर, ओमीगा 3 और ओमीगा 6 फैटी एसिट भड़पूर मात्रा में पाया जाता है इन्हें रात बढ़ दुगों कर खाने से अधिक फायदा मिलता है दूसरा गर्म पानी और शहद सुबह सुबह गर्म पानी और शहद मिला कर पीना फायदे मन होता है शहद में विटामिन और फ्लेवोनाइड्स होते हैं जो पीट को साफ रखने में काफी मदद करता है गर्म पानी के साथ शहद पीने सी शडीर के अंदर मौझूद पिशात पदार्थ बाहर निकल जाते हैं जिससे पेट की समस्याएं भी दूर हो जाती है तो ये कुछ समधान थी जो आप खाली पेट खा सकते हैं या नास्ते के समय ले सकते हैं और सुबह उटकर गर्म पानी ज़रूर के ये आपकी पेट को साफ रहता है लेकिन खटे फलों के सेबन से आप जरूर बचे चाहे वो अंगूर हो, चाहे वो संत्रा हो, चाहे वो मौसमनी हो या फिर केला केला खटा नहीं होने के बाब जूद भी इसे खाली पेट खाने के लिए मना किया जाता है तो आपको ये जानकारी कैसी लगी? हमें कमेंट कर जरूर बताएं ऐसे ही तमाम जानकारीों के लिए हमारे साथ बने रहें वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया